हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। हम कोशिश करते हैं लगातार जो भी cryptocurrency से रिलेटेड टॉपिक्स हो, कॉइन्स हो या कोई भी इंफॉर्मेशन हो, न्यूज़ हो, रेगुलेशन से रिलेटेड न्यूज़ हो, लगातार अपनी वीडियो के माध्यम से देते रहें। बहुत सारे लोग हमसे लगातार Doge coin और Shiba coin के बारे में पूछ रहे हैं, तो यहाँ पे हम टेक्निकली क्या लगता है और क्या latest news निकल के आ रही है उसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को सबसे पहले कर दीजिएगा लाइक, और मैं उम्मीद करता हूं चैनल को तो अभी तक आपने सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, क्योंकि हमारी कोशिश रहती है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि जो भी अपडेट हो आपको देने की, cryptocurrency की फील्ड में हर चीज़ को लेके हम कोशिश करते हैं आपको अपडेट रखने की। तो सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लिया होगा, और हाँ Twitter Telegram को भी फॉलो कर लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दिया हुआ है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और चलते हैं स्क्रीन के ऊपर। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं Shiba Inu की, जो बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है Shiba Inu के लिए। Shiba Inu को क्रैकन, जो कि दुनिया का one of the biggest exchange है, उसने लिस्ट कर दिया है और आज से वहां पे उसकी ट्रेडिंग भी शुरू हो जाएगी। और आपने देखा जैसे ये न्यूज़ आई और जैसे न्यूज़ अपडेट चल रही है, मार्केट पॉजिटिव लग रही है, उसके बाद में Shiba Inu 25% का अप कर गया। अब दोस्तों टेक्निकली बात कर लेते हैं, लेकिन अगर आपने हमारी पुरानी वीडियो देखी होंगी जो हमने Shiba Inu के लिए बहुत बार बनाई है, उसके अंदर हमने आपको बताया भी था कि आपके लिए सही एंट्री क्या हो सकती है, और अगर नहीं देखे तो ज़रूर देख लीजिएगा। और हमने उसके अंदर आपको बताया भी था कि जो 0.618 के आसपास ये जो जोन है ना, 3000 से 3500 3600, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, यहाँ पे आप एंट्री ले सकते हो अगर आप लेना चाहते हो। तो मैं उम्मीद करता हूँ अगर आपने यहाँ एंट्री ली होगी तो आप आज की डेट में एक अच्छे प्रॉफिट के अंदर होंगे। अगर मैं रेजिस्टेंस की बात करता हूं तो ये जो है 5000 के आसपास जो है इसको एक रेजिस्टेंस है। अगर इसके पार जाता है तो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस इसको लगभग 64,000 से 7500 के बीच में मिलता है। अगर यहाँ पे नहीं टिकता है, और आपको ध्यान रखना है कि ये जो 50 दिन का मूविंग एवरेज है और 21 दिन का मूविंग एवरेज है, ये इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। अभी अगर यहाँ पे, क्योंकि 25-30% कुछ चीज़ पंप होती है तो हो सकता है थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिले, और ये जो है लगभग छियालीस सौ सैंतालीस सौ के आसपास इसको एक रेजिस्टेंस मिली है। अगर इसके ऊपर मेंटेन कर पाता है और क्लोज कर पाता है तो आने वाले टाइम के अंदर आप इसका अगला टारगेट ले सकते हो 5500, और अल्टीमेट टारगेट आप लेके चल सकते हो 74 टू 7500। और अगर सपोर्ट नहीं मिल पाती है तो इमीडिएट जो सपोर्ट है इसको 4000 के आसपास है, और एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जो है जोन ये 3000 से 3500 3600 के आसपास है, तो इस पे भी ज़रूर नज़र बना के रखिएगा। और अब दोस्तों Doge coin की बात करें, Doge coin भी लगभग 10% बढ़ा हुआ है, और Doge coin के लिए ये जो जोन है ना 0.2 डॉलर के आसपास, ये इंपॉर्टेंट जोन निकल के आया है। और आप देखोगे पिछले 6-8 महीने के अंदर इसको लगातार यहाँ पे सपोर्ट मिल रही है, और यहाँ से पूरे चांसेस होते हैं बाउंस बैक करने के। और हमने आपको वीडियो में बताया भी था कि यहाँ अगर आपको एंट्री मिलती है तो एक अच्छी एंट्री हो सकती है। अगर आप इमीडिएट रेजिस्टेंस की बात करते हो या टारगेट लेना चाहते हो तो इसका टारगेट लगभग 0.25 डॉलर से 0.27 डॉलर पहला हो सकता है, और अगर इसके ऊपर जाता है तो अल्टीमेट टारगेट जो है इसका 0.34 से लेके 0.38 तक हो सकता है। लेकिन जो सबसे बड़ा सवाल हमसे पूछा जाता है Shiba Inu के लिए या Doge coin के लिए, Doge coin क्या ये अपने All time high या एक डॉलर जा सकता है? दोस्तों हमने आपको बताया भी था कि इसकी जो क्वांटिटी है बहुत ज़्यादा है, लेकिन हाँ ये एक अच्छा प्रॉफिट दे सकता है और एक रैली आई तो अपने All time high के आसपास जा सकता है, आधे डॉलर तक भी जा सकता है। लेकिन फ़िलहाल इसके चांसेस कम लग रहे हैं। अगर आप देख रहे हो तो आप इमीडिएट टारगेट इसका ये ले सकते हो और ये ले सकते हो, जैसा हमने अभी बताया। Shiba Inu क्या अपना All time high बना सकता है? Shiba Inu के अंदर काफ़ी डेवलपमेंट हो रही है, तो चांसेस हैं कि अगर ये यहाँ मेंटेन कर पाता है तो ये अपने All time high के लगभग आसपास पहुँच सकता है और आने वाले टाइम के अंदर अगर आप इसके अंदर समय लेते हो तो ये तोड़ भी सकता है। और अगर आपने हमारी वीडियो नहीं देखी है ये एस I P की, जिसके अंदर हमने आपको तीन स्ट्रेटजी बताई थी, उसके अंदर हमने एक स्ट्रेटजी के अंदर Shiba और Doge को भी आपको इंक्लूड करने के लिए बोला था। अगर ये वीडियो नहीं देखी है तो ये भी देख लीजिएगा, आपके ज़रूर कुछ ना कुछ काम आएगी। तो यहाँ पे दोस्तों ओवरऑल मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ गया होगा कहाँ सपोर्ट है, कहाँ रेजिस्टेंस और क्या करना चाहिए इन दोनों कॉइन के अंदर। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और थोड़ा सा आपको क्लैरिटी आई होगी Shiba Inu Doge coin का यहाँ से क्या हो सकता है। और मैं उम्मीद करता हूँ आने वाले टाइम में ये कॉइन्स अच्छा करते दिखेंगे। bitcoin अगर यहाँ से अच्छा करता है या crypto करेंसी के अंदर जिस हिसाब से आने वाले टाइम में हमें लगता है क्या हो सकता है। तो अभी के लिए मैं विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपको दोस्त पंकज, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।